अस्सलाम वालेकुम everyone so in this video we are going to start the hospital waste management ठीक है, अब hospital waste management जो है ना, इसमें हमारे पास सबसे पहले आता है बायो बायो जो बायोमेडिकल वेस्ट है ना, ठीक है। बायोमेडिकल वेस्ट में या हेल्थ केयर वेस्ट भी कहते हैं, ठीक है। ये वो वेस्ट होता है जो हमारे पास हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट से अराइज होता है, जैसे कि डायग्नोसिस, प्रिवेंशन, ट्रीटमेंट, इम्यूनाइजेशंस, इनसे जो वेस्ट आता है उसको हम बायोमेडिकल वेस्ट कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बायोमेडिकल वेस्ट के बाद हम लोग आते हैं पाकिस्तान में जो बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं, ठीक है, उससे पर डे कितना वेस्ट निकलता है, ठीक है, और उसमें से कितना बायोमेडिकल वेस्ट होता है, ठीक है। देखो, पाकिस्तान में हमारे पास पॉइंट फाइव से लेकर टू ग्राम पर केजी पर डे पर बेड हमारे पास जो है वो नॉन रिस्क वेस्ट होता है, ठीक है। एंड इसमें से हमारे पास जो पॉइंट वन से लेकर point five gram per day पर केजी पर डे जो है वो है बायोमेडिकल वेस्ट, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं वेस्ट की टाइप्स पे, ठीक है। वेस्ट की हमारे पास दो टाइप्स होती हैं, एक रिस्क वेस्ट होता है और एक नॉन रिस्क वेस्ट होता है, ठीक है। रिस्क वेस्ट वो होता है कि अगर उसको हम लोग प्रॉपरली डिस्पोज ऑफ नहीं करेंगे ना तो वो हमारे पास इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, ठीक है। अच्छा, अब इसकी हमारे पास डिफरेंट टाइप्स हैं। टोटल हमारे पास इसकी टाइप्स हैं रिस्क वेस्ट की जो है वो एट टाइप्स हैं, ठीक है। सबसे पहले आते हैं इन्फेक्शनस वेस्ट। इन्फेक्शनस वेस्ट वो वेस्ट होता है जैसे कि जिसमें वायरसेस हों या बैक्टीरियाज हों या फंजाई या पैरासाइट्स हों, जैसे कि हमारे पास वेस्ट फ्रॉम the surgery या वेस्ट फ्रॉम the autopsy या waste from the infected animal या waste from the infected patient, ठीक है, या, या हमारे पास जो वो होते हैं कल्चर्स फ्रॉम the laboratory, तो ये इन्फेक्शन वेस्ट आ जाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आता है pathological waste. Pathological waste basically organs हो गए, टिश्यूज़ हो गए, प्लेसेंटाज हो गए, हमारे पास फ्लूइड्स हो गए, ये पैथोलॉजिकल वेस्ट हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं शार्प्स। शार्प्स आर बेसिकली जो हमारे पास नीडल्स होती हैं या हमारे पास वो होते हैं ब्लेड्स होते हैं या नाइफ्स होती हैं या हमारे पास जो सॉज होती हैं, जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं ना हॉस्पिटल्स में, तो वो आ जाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आ जाते हैं फार्मास्यूटिकल वेस्ट। फार्मास्यूटिकल वेस्ट में हमारे पास बेसिकली जो एक्सपायर्ड medicine होती हैं या जो एक्स्ट्रा medicine होती हैं जो डस्टबिन में गिरा दी जाती हैं, वेस्ट होती हैं, ठीक है, तो वो चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। स्पिल medicine हो, ये सारी चीज़ें, ठीक है, डिसइनफेक्टेंट्स वगैरह, ठीक है। फिर इसमें आते हैं chemical waste. Chemical waste और बेसिकली जो केमिकल डिसइनफेक्टेंट्स वगैरह यूज़ होते हैं, केमिकल फॉर डायग्नोसिस और केमिकल फॉर ट्रीटमेंट या केमिकल फॉर एक्सपेरिमेंटल वर्क, तो ये हमारे पास केमिकल वेस्ट हो गया। फिर इसके बाद हमारे पास है heavy metal waste. Heavy metal waste जैसे कि हमारे पास ये जो थर्मोमीटर होता है उसमें हमारे पास होता है मरकरी, ये वेस्ट है। इसके अलावा कैडमियम हम लोग यूज़ करते हैं डिफरेंट बैटरीज में ना, ठीक है, तो उसमें यूज़ हो सकता है, वो वेस्ट है, ठीक है। इसके अलावा जीनोटॉक्सिक वेस्ट होते हैं। Genotoxic waste basically cytotoxic substance होते हैं, ठीक है, जो या तो एक्सपायर्ड मटेरियल्स जो ड्रग्स होती हैं उनमें हो सकता है, या तो जिन पेशेंट्स से लिए हुए हैं ना उनकी वॉमिट या उनकी फीसेस या उनकी जो है ब्लड में उनमें हमें मिल सकता है, यूरिन वगैरह में, ठीक है। फिर आते हैं radioactive waste. Radio active waste जो होता है ना, बेसिकली हमारे पास जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस जिन टिश्यूज़ या ऑर्गन्स पे लगे होते हैं ना, ठीक है, तो ऑब्वियसली वो रेडिएशंस तो उस ऑर्गन में रहती हैं ना, तो अल्टीमेटली वो रेडियो एक्टिव वेस्ट होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं non risk waste. Non risk waste वो होते हैं जो हमारे पास ये डोमेस्टिक गार्बेज होती है, जैसे कि जिसमें वो आ जाते हैं, पेपर्स आ जाते हैं, या हमारे पास कार्डबोर्ड्स आ जाते हैं, या पैकेजिंग्स आ जाती हैं, या फूड वेस्ट आ जाता है, ठीक है। अच्छा जी, अब हम लोग आते हैं risk from health care waste, ठीक है। रिस्क क्या हो सकता है, जैसे अब देखो इन्फेक्शनस वेस्ट हो गया, या हमारे पास जो वो होता है शार्प्स होते हैं ना, वो बेसिकली हमारे पास ऑब्वियसली अगर वो बॉडी में इंटर हो जाए, म्यूकस मेम्ब्रेन से भी इंटर हो सकते हैं, या तो कोई लेसरेशन या एब्रेशन हो गई, या शार्प्स की वजह से हमारे पास कोई या नीडल प्रिक हो गया, तो अल्टीमेटली इन्फेक्शन बॉडी में इंटर हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास जो केमिकल और फार्मास्यूटिकल वेस्ट होते हैं, ऑब्वियसली वो एक्सप्लोसिव होते हैं, कोरोसिव होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जीनोटॉक्सिक वेस्ट, ऑब्वियसली वो आपका ये जो जेनेटिक है उसमें चेंज लाएंगे, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास होते हैं रेडियो एक्टिव वेस्ट, वो भी हमारे पास हेडेक, डिजीनेस और वॉमिटिंग और ये सारी चीज़ें कॉज कर सकते हैं। और इसके अलावा हमारे पास फिफ्थ पॉइंट ये है कि पब्लिक सेंसिटिविटी भी हो सकती है, जैसे कि ऑर्गन अगर किसी सड़क पे पड़ा हुआ है तो ऑब्वियसली वो पब्लिक के लिए एक सेंसिटिव बात है, ठीक है। अच्छा जी, अब हम लोग आते हैं हमारे पास वेस्ट मैनेजमेंट टीम पे, ठीक है। वेस्ट मैनेजमेंट टीम में हमारे पास बेसिकली सात लोग होते हैं, ठीक है। कौन से सात लोग होते हैं, देखो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है मेडिकल सुपरवाइज़र, ठीक है, जो मेन हेड होता है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास आते हैं हॉस्पिटल सुपरवाइज़र, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आते हैं head of each department from the hospital, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आते हैं फार्मास्यूटिकल जो वो होता है इन्फेक्शन कंट्रोल ऑफिसर आता है, फिर फार्मास्यूटिकल चीफ जो है वो आता है, रेडियोलॉजिकल ऑफिसर आता है और हॉस्पिटल इंजीनियर आ जाते हैं, ठीक है। सात लोग हैं एंड that's it. अच्छा जी, फिर हम आते हैं वेस्ट मैनेजमेंट प्लान पे, ठीक है। वेस्ट मैनेजमेंट प्लान होता क्या है, देखो सबसे पहले मैं ये तो सीक्वेंस बुक में लिखा हुआ है, जैसे जैसे तैसे लिखा हुआ है, मैं आपको सीक्वेंस में बताऊंगा, इसी सीक्वेंस में याद रखना। देखो सबसे पहले क्या होता है कि हमारे पास आ, हम लोगों ने डिसाइड करना होता है कि हमें कितने ट्रॉलीज चाहिए और कितने हमें बैगेजेस वगैरह चाहिए, ठीक है। कंटेनर्स कितने चाहिए, ट्रॉलीज वगैरह कितने चाहिए, ठीक है। उनके नंबर्स और उनकी कॉस्ट डिसाइड करनी होती है, ठीक है।
फिर उसके बाद वो जब ये डिसाइड हो जाए तो हम लोगों ने इस प्रॉपर हम लोगों ने टाइम टेबल बनाना होता है कि कब वेस्ट कलेक्ट करना हॉस्पिटल से, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आते हैं, हम लोगों ने स्टाफ अपॉइंट करना होता है, स्टाफ की ट्रेनिंग करनी होती है, स्टाफ को प्रॉपरली हम लोगों ने वेस्ट कलेक्शन और वेस्ट डिस्पोजल का तरीका बताना होता है। इसके अलावा उनको जो है वो सेग्रीगेशन का तरीका बताना होता है, ठीक है, इमरजेंसी प्रोसीजर्स बताने होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आ, आ, फिर प्लान बनाना होता है हॉस्पिटल से हम लोगों ने कैसे डिस्पोज ऑफ करना है, ठीक है। फिर इसके बाद हॉस्पिटल से रिस्क और नॉन रिस्क वेस्ट को सेपरेट कैसे करना है और सेंट्रल स्टोरेज के बारे में प्लान बनाना होता है, ठीक है। और ये सारा काम जो होता है ना वेस्ट मैनेजमेंट ऑफिसर का होता है, ठीक है। दोबारा बता देता हूँ, सबसे पहले जो है आपने कंटेनर्स और ट्रॉलीज़ का डिसाइड कर लिया कि कितनी कंटेनर्स कितनी ट्रॉलीज़ चाहिए एक हॉस्पिटल को, ठीक है। फिर आपने प्लान बना लिया कि टाइम टेबल कब कलेक्ट करना है, कब डिस्पोज ऑफ करना है, कब जो है वो आपने सेग्रीगेट करना है, ये सारा कुछ, ठीक है। फिर इसके बाद आपने करना है स्टाफ अपॉइंट। स्टाफ अपॉइंट करने के बाद उनकी ट्रेनिंग करनी है। ट्रेनिंग करने के बाद उनकी इम्यूनाइजेशन वगैरह भी आ जाती हैं, इमरजेंसी प्रोसीजर्स का भी बताना होता है। फिर इसके बाद क्या होता है कि वार्ड से रिस्क और नॉन रिस्क वेस्ट की सेग्रीगेशन के बारे में प्लान बनाना होता है, ठीक है। फिर उसके बाद सेग्रीगेशन के बाद उनका स्टोरेज और फिर उनकी डिस्पोजल, ठीक है। That's it. Now we come to step steps in the waste management, ठीक है। सबसे पहले स्टेप्स में क्या आता है, स्टेप्स में हम आते हैं segregation. For example waste management team जो है वो वार्ड जाती है, ठीक है, उनको डिफरेंट टाइप ऑफ वेस्ट मिलते हैं, ठीक है। तो अब उनको अलहदा अलहदा करके अलग अलहदा अलहदा बैग्स में डालना, ये इनका सेग्रीगेशन टीम का काम होता है, ठीक है। देखो होता क्या है कि हमारे पास बेसिकली हमारे पास चार टाइप ऑफ बैग्स होते हैं। सबसे पहले आता है ब्लू बैग। ब्लू बैग में बेसिकली आपके जो नॉन इन्फेक्शन जो नॉन रिस्क वेस्ट होते हैं ना, जैसे कि हमारे पास कार्डबोर्ड्स हो गए, पेपर हो गए, पैकेजिंग हो गई, वो आप ब्लू बैग में डालते हो, उनको सील कर देते हो, ठीक है। फिर इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है रेड बैग। रेड बैग में बेसिकली आप डालते हो आपके जो प्लास्टिक बॉटल्स होती हैं या आपकी सिरिंजेस होती हैं विदाउट नीडल, या आपकी जो कैथेटर्स होते हैं, ट्यूब्स वगैरह यूज़ होती हैं ना वार्ड में, वो आप इसमें रेड बैग में डाल देते हो। फिर येलो बैग में बेसिकली आप डालते हो डिफरेंट इन्फेक्शस मटीरियल्स, ठीक है, कॉटन्स हो गई या बैंडेजेस हो गई या हमारे पास ऑर्गन्स हो गए या हमारे पास जो है वो प्लेसेंटा बॉडी पार्ट्स जितने भी होते हैं ये हम रेड बैग में डाल देते हैं। ब्लैक बैग होता है, ब्लैक बैग में हमारे पास नीडल्स और जितने भी शार्प और मेटल ऑब्जेक्ट्स होते हैं ब्लैक बैग में डालते हैं, ठीक है। अच्छा जी, और जो शार्पिस का जो बैग होता है ना उसको प्रॉपरली हम लोग उसके ऊपर डेंजर कंटेमिनेटेड फॉर शार्प्स लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं वेस्ट कलेक्शन पे, ठीक है। वेस्ट कलेक्शन टीम होती है, पहले तो सेग्रीगेशन टीम थी ना, अब वेस्ट कलेक्शन टीम होती है। वेस्ट कलेक्शन टीम का बेसिकली जो है ना उनको हमने सबसे पहले ट्रेन करना होता है, ठीक है। ट्रेन करने से पहले उनकी इम्यूनाइजेशन भी ज़रूरी होती है उन चीज़ों की, जो फॉर एग्जांपल एक बंदा है जो waste management team waste dispose कलेक्शन टीम में काम कर रहा है, ठीक है, तो उसकी इम्यूनाइजेशन करनी है। फॉर एग्जांपल एच आई वी की ऑब्वियसली इम्यूनाइजेशन नहीं है, ठीक है, तो ऑब्वियसली हम नहीं कर सकते, लेकिन हेपेटाइटिस सी की भी नहीं है तो हम नहीं कर सकते, लेकिन हेपेटाइटिस बी हो गया, हेपेटाइटिस ए हो गया, उसकी है, और बहुत सारी डिजीज़ हैं जिनकी इम्यूनाइजेशन हैं तो वो हम लोग कराएंगे उनको, ठीक है। इसके अलावा अ, अ, उनको जो है हम प्रॉपरली जो पीपीईज होते हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, वो भी देने होते हैं, जैसे कि हमारे पास ग्लासेस हो गए, मास्क हो गए, इसके अलावा हमारे पास एप्रन्स हो गए, इंडस्ट्रियल एप्रन्स हो गए, ग्लव्स हो गए, ठीक है, इसके अलावा जो लेग प्रोटेक्टर्स हो गए और इंडस्ट्रियल बूट्स हो गए, ठीक है, ये सारा कुछ हमने प्रोवाइड करना होता है वेस्ट कलेक्टिंग टीम्स को, ठीक है। फिर इसके बाद आ जाते हैं वेस्ट ट्रांसपोर्ट, ठीक है। एक तो ऑन साइट ट्रांसपोर्ट होती है कि हॉस्पिटल से ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट होगा, ठीक है, टू दी हॉस्पिटल की स्टोरेज की जगह पे, ठीक है, और फिर वहाँ से ट्रांसपोर्ट होगा टू द मेन स्टोरेज वाली जगह पे, ठीक है। तो हॉस्पिटल से ट्रांसपोर्ट करने के लिए ट्रॉलीज होती हैं, ठीक है, और वो हाई ट्रॉलीज होती हैं, ठीक है, ताकि उस और वो ट्रॉलीज में ना सबसे पहले वो बैगेजेस जो है ना अलहदा अलहदा रखने होते हैं, नॉन रिस्क और नॉन रिस्क, ठीक है, और उनको जेंटली रखना होता है, और जो शार्प्स होते हैं ना उनको ऑब्वियसली प्रॉपरली उनको केयर से रखना होता है ताकि वो फट ना जाए, टेयर ना हो जाए, ऑब्वियसली फिर इन्फेक्शन ना स्प्रेड हो, ठीक है। फिर ऑफ साइट ट्रांसपोर्ट कैसे होती है? Off site transport basically municipal authority का काम होता है, जो हॉस्पिटल से ट्रांसपोर्ट कराते हैं और मेन जगह पे जहाँ पे इंसिनरेशन होती है उसके करीब ले जाते हैं, जहाँ पे स्टोरेज की जगह होती है, ठीक है। अब हम आते हैं हॉस्पिटल ये वेस्ट स्टोरेज, ठीक है, या तो हॉस्पिटल में स्टोरेज की जगह होती है, ठीक है, कुछ हॉस्पिटल्स में इंसिनरेशन हॉस्पिटल में ही हो रही होती है, ठीक है, लेकिन अगर हॉस्पिटल में नहीं है तो ऑब्वियसली म्यूनसिपल अथॉरिटी का काम है जहाँ पे मेनली इंसिनरेशन होने वाली है उसके करीब ही जाके स्टोर कर लो, ठीक है। फिर सेकंड ये होता है कि जो हमारे पास स्टोरेज की जगह होती है ना वो प्रॉपरली जो अनऑथराइज लोग हैं उससे भी प्रोटेक्टेड हो और एनिमल से भी प्रोटेक्टेड हो, ठीक है। इसके अलावा it should be away from एक तो अनऑथराइज पीपल और एनिमल से अवे होना चाहिए, and it should be away from the food preparing area and food supply area, ठीक है। इसके अलावा the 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 organs and the waste should not be stored for more than 24 hours, ठीक है। It should be properly cleaned and it should be properly equipped and that's it, and it should be large as well, ठीक है। अब हम आते हैं इंसिनरेशन, जो वेस्ट डिस्पोजल मेथड्स है ना, वेस्ट डिस्पोजल मेथड हमारे पास टोटल है सेवन, ठीक है, तो हम सारे वन बाय वन कर लेंगे, ठीक है, बहुत आसानी से हो जाएगा। सबसे पहले आते हैं इंसिनरेशन पे, ठीक है, ऐसा करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। Thank you.